प्रेश दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूबर और नेवर मिस अनादर अपडेट अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दें अपने दोस्तों में फेस्बुक और वाटसेप पे ज्यादा सी ज्यादा सेर कर दें ताकि वो भी इसका लाब ले सके और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज वीडियो के निचे दिये एगे रड सबसक्राइब बटन पे किलिक करके चैनल को सबसक्राइब कर ले और बैल आइकॉन पे किलिक करके आल नोटिफिक्षन ओन कर ले ताकि जब भी हम कोई नयग वीडियो अपलोड करें अत्वा बलोग विकास अधिकारी के नाम से इसको जाना जाता है दोस्तो विकास खंड का निर्मान विभिन पंचायतों को मिला कर होता है और इसके केंदर इस्तान को सामुदाइक विकास केंदर कहा जाता है विकास खंड और सामुदाइक विकास केंदरों के सायोग से बड़े पैमाने पर विकास से समंदे जन कल्यान योजनाओं को परियूप्त किया जाता है वीडियो ओफिसर को विकास खंड के परबारी अधिकारी को बलोक डिवलोमेंट ओफिसर कहा जाता है दोस्तो सबसे पहले है किसी भी जोब को पाने के लिए जरुरत पढ़ते है क्वालिटिक्शन यानि की योग गेता की दोस्तो बीडियो ओफिसर बनने के लिए सक्षिक योग्यता, बीडियो ओफिसर बनने के लिए उमिदवार किसी भी माननेता प्राप्त युनिवर्सिटी से ग्रेजुशन या फिर पोस्ट ग्रेजुशन होना अनिवारी है दोस्तो बीडियो ओफिसर बनने के लिए उम्रशिवा, बीडियो ओफिसर बनने के लिए नूनतम आयू 21 वर्स और अधिकतम आयू 40 वर्स होनी चाहिए जिसके अंदर गोर्मिंट्स के रूल्स काहदार पर कैटेगरी वाई इसमें छूट भी दी जाती है जैसे कि OBC काटेगरी वालों को 3 वर्स और SC-ST काटेगरी वालों को 5 साल की छूट दी जाती है दोस्तो बीडियो ओफिसर के लिए चैन परक्रिया क्या है दोस्तो बीडियो ओफिसर पद के लिए उमिद्वार का चैन रिटन एक्जाम और इंट्रिव के आदार पर किया जाता है इसमें सबसे पहले रिटन एक्जाम लिया जाता है अगर इसको उमिदवार पास कर लेता है तो फिर उसको साथ ही इंट्रिवू के लिए बुलाया जाता है बीडियो ओफिसर परिक्षा की चैन परिक्रिया इस परकार से है नमबर एक प्रिलिमेंडरी एक्जाम यानि प्रारंबिक परिक्षा नमबर दो के उपर मैन एक्जाम यानि मुख्य परिक्षा और नमबर तीन के उपर इंट्रिवू यानि की साथकार दोस्तो सबसे पहले होती है आपकी प्रिलिमेंडरी एक्जाम यानि की प्रारंबिक परिक्षा दोस्तो प्रादम्बिक परिक्षा के अंदर आपको objective type के जो question होते हैं वो पूछे जाते हैं और उस परिक्षा को only for आपको उत्तिरन यानिक पास करना होता है जब आप प्रादम्बिक परिक्षा पास कर लेते हैं तो उसके बाद आपको man exam में बढ़ाया जाता है उसके बाद आपका होता है man exam दोस्तो वीडियो ओफिसर बनने के लिए दूसरा चरण man exam होते हैं कि मुख्य परिक्षा होती है इस परिक्षा में उमिद्वार द्वारा चुने गए दो optional subject में से चार पेपर होते हैं इसमें क्यूशन पेपर में सामाने हिंदी निमंदी के लिए 150-150 अंको में दो क्यूशन और सामाने अध्यान के दो क्यूशन 200-200 अंको के पूछे जाते हैं जब आप मुख्य परिक्षा पास कर लेते हैं तो आपका इंट्रिव होता है दोनों परिक्षा में उत्तिरन होने पर उमिद्वार को इंट्रिव के लिए बुलाया जाता है और इसमें अन्य ओफिसर आपके सामने बैठ कर कुछ सवाल करते हैं और इसमें आपके परदर्श की सैलरी बहुत अच्छी होती है वीडियो ओफिसर की सैलरी लगवग 93 रुपए से लेकर 35,000 रुपए परती महा के बीच में होती है और दूसरा इसके साथ साथ वीडियो ओफिसर को अन्य कई तरह की सरकारी सुजदाएं भी दी जाती तो दोस्तों इस परकार से आप वीड वाट से उपर सेर कर दे ताकि वो भी इसका लाव ले सके और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आये हैं तो वीडियो के नीचे दिए गर रेड़ सब्सक्राइब बटन पर किलिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकोन पर किलिक करके आल नोटिफिक्शन ओन करने ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अफ्लोड करें तो उसकी जान करें सबसे पहले आपको मिले धन्यवाद दोस्तों